आत्मनिर्भरता का बजट। जी हाँ, नमस्कार, स्वागत है आपका इस बुलेटिन में। मैं हूँ दीपक मिश्रा और बात करेंगे अब से ठीक दो घंटे बाद देश की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जो बजट पेश करने वाली है उसको लेकर अभी फिलहाल क्या अपडेट है जल्दी से आपको बता दें। कुछ ही देर बाद सुबह 11 बजे निर्मला सीतारमण बजट पेश करेगी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण। और इससे पहले आपको बता दें, संसद में पहले कैबिनेट बैठक होगी। केंद्रीय वित्त मंत्री पांचवी बार बजट पेश करेंगी सुबह 11 बजे लोकसभा में अपना पांचवा बजट और देश का पिचहत्तरवां बजट होगा। संसद में पहले कैबिनेट की बैठक होगी, कैबिनेट में बजट पर अंतिम मोहर लगाई जाएगी और उसके बाद ठीक 11 बजे वित्त मंत्री का बजट भाषण लोकसभा में शुरू होगा। तो बता दें, अब से कुछ देर पहले लगभग सुबह साढ़े आठ बजे वित्त मंत्री मंत्रालय पहुँची, राष्ट्रपति भवन पहुँची सुबह साढ़े आठ बजे, एक घंटे पहले की बात बता रहे हैं। इसके बाद राष्ट्रपति भवन पहुँची, द्रौपदी मुर्मू के सामने बजट की पहली कॉपी रख अप्रूवल लिया। राष्ट्रपति भवन पहुंचकर वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने द्रौपदी मुर्मू से बजट की मंजूरी ली और अब इस पर कैबिनेट की फाइनल मोहर लगने का इंतजार है। और कुछ ही देर बाद यानी दो घंटे बाद 11 बजे लगभग वित्त मंत्री लोकसभा में अपना पांचवा बजट पेश करेगी। तो देखिए, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण आज सुबह उन्होंने शुरुआत की पूजा पाठ के साथ और साढ़े आठ बजे वित्त मंत्रालय पहुँची। और देखिए, सबसे खास फोकस कुछ अलग-अलग बिंदुओं की हम बात करें तो पिछले चार बजट में कुछ ना कुछ नया करती आई है वित्त मंत्री, चाहे वो ब्रीफकेस से बही खाता हो, पेपरलेस बजट हो या फिर सबसे लंबा बजट भाषण हो। हालाँकि इस बार क्या नया होगा, क्या अनूठा होगा, इसके लिए हमें इंतजार करना होगा। लेकिन इस बार के बजट के कुछ खास हम उपलब्धियों पर बात करें जिसको लेकर हम ध्यान रखें कि इस, ये बार कुछ, इस बार कुछ नया हो सकता है। तो देखिए, इस बार नौ राज्यों में चुनाव होना है, इसलिए चुनावी बजट हो सकता है। कई सौगातें मिडिल क्लास को लेकर जो खबरें हैं कि मिडिल क्लास को लेकर सरकार का क्या प्लान है, वित्त मंत्री ने मिडिल क्लास के लिए क्या डिजाइन किया है बजट में, तो ये काफी खास बजट होगा। अगले साल लोकसभा चुनाव होना है तो उससे पहले ये आखिरी फुल बजट है। सरकार के पास देश को बताने और जताने का एक बड़ा इंस्ट्रूमेंट होता है बजट। बजट के जरिए सरकार आने वाले भविष्य को लेकर अपनी प्लानिंग बताती है और चुनाव से पहले बजट का आना, सरकार का बजट पेश करना बहुत कुछ संदेश भी देता है मतदाताओं के बीच। हालाँकि देखिए, अब ये बातें कुछ रवायती हैं, फिर भी आपको बता दें, इनकम टैक्स की बात करें तो देखिए आठ साल हो गए हैं मोदी सरकार को आए, लेकिन तब से कुछ खास बदला नहीं। इस बार टैक्स में छूट का दायरा जरूर बढ़ सकता है। बात आखिर आठ करोड़ से ज्यादा टैक्स पेयर्स की है, क्योंकि 2014 में जब प्रधानमंत्री मोदी केंद्र में आए थे, प्रधानमंत्री की उन्होंने शपथ ली थी, छूट की सीमा ढाई लाख की गई थी, इसे पांच लाख किया जा सकता है। और जाहिर है कि छूट बढ़ी तो लोअर इनकम क्लास को राहत मिलेगी, बाजार में भी चंद पैसे आएंगे और इकोनॉमी को सपोर्ट मिल सकता है। लेकिन दूसरा बड़ा मसला महंगाई को लेकर भी है। गैस सिलेंडर ग्यारह सौ रुपये लगभग हो चुका है और जाने माने लोग तो ये भी कह रहे हैं कि इनकी कीमतें कम करने का इंतजाम हो सकता है। उज्ज्वला योजना, उज्ज्वला योजना लगभग देश में साढ़े नौ करोड़ लोगों के पास है और इन्हें एक सिलेंडर पर दो सौ रुपए की सब्सिडी पिछले साल मई से दी जा रही है। इसे एक साल और बढ़ाया जा सकता है। महंगाई की बात करें तो गैस सिलेंडर गृहिणियों के लिए खास तौर पर एक बड़ा चैलेंजिंग होता है। चलिए अब आपको आम लोगों की प्रतिक्रियाएं सुनाते हैं, बजट से पहले क्या उम्मीदें हैं उनकी।
केंद्रीय बजट जो है वो पेश होने वाला है और ऐसे में महिलाओं का क्या कुछ कहना है, क्योंकि बड़ी भूमिका जो रहती है घर के बजट को बनाने में वो महिलाओं की ही होती है। तो मैं सीधे महिलाओं की ओर लेके चलती हूँ, उनकी राय, उनका क्या कुछ कहना है उन्हीं से जानते हैं। मैम, आप लोग बजट बनाते हैं घर का, क्या कुछ खर्च होगा, कितना पैसा बचाएंगे, सारा चीज़ तय करने वाली आप ही लोग रहते हैं, पूरे परिवार को चलाने वाली। इस बार क्या कुछ उम्मीद कर रही है केंद्र के जो बजट आने वाला है उस पर?
मैं तो हाउस वाइफ हूँ और मैं चाहती हूँ कि गैस का गैस का रेट इस साल और बढ़ गया है, तो गैस कहीं आठ सौ, साढ़े आठ सौ करीब हो जाए और पेट्रोल का दाम भी बढ़ गया है तो पेट्रोल का दाम भी कम होना चाहिए, तो उससे हमारा जो महीना का खर्च बजट है ना थोड़ा सा कम हो जाएगा। और सरकार से मैं यही उम्मीद करती हूँ कि इन दोनों में ध्यान दें।
मैम, आप इतने समय से बजट तैयार करती आई होंगी, घर पूरा कैसे खर्च, कितना कितना किसमें खर्च होता है ये देखते आई होंगी, इस बार क्या कुछ उम्मीदें लगा रही हैं आप?
भाई सबसे ज़्यादा खर्च तो किचन में रसोई की सामग्री में ही होता है और गैस और पेट्रोल की कीमत बढ़ने से क्या होता है, सब चीज़ का कीमत बढ़ जाता है, चाहे आप राशन ले लो, दाल ले लो, कुछ भी ले लो, सबका कीमत बढ़ जाता है, तो हमारा बजट तो एकदम चरमरा जाता है उससे।
मैम, आप लोग क्या चाह रहे हैं, क्या कुछ केंद्रीय मंत्री की ओर से पेश किया जाए, पिटारे में ऐसा क्या खोला जाए कि आप लोग का बजट न गड़बड़ाए?
पेट्रोल, गैस, ये सब के कारण तो बजट हमारा गड़बड़ाता है। सरकार वैट भी कम करे, टैक्स कम करे तो हम लोग को कुछ तो फायदा होगा।
चलिए, कुछ तो फायदा होगा और ये वो आम उम्मीदें हैं आम जनता की जो हर साल बजट के पहले जनता उम्मीद करती है, लेकिन इस बजट में क्या खास होगा इस पर जरूर हम चर्चा करेंगे। हमारे साथ कुछ पैनल में मेहमान जुड़ रहे हैं, जल्दी से आपको पहले परिचय करा देते हैं उनका। हमारे साथ अजय गंगवानी जी जुड़ रहे हैं, कांग्रेस के नेता हैं, के एस चौहान जी जुड़ रहे हैं, छत्तीसगढ़ बीजेपी से नेता हैं, आदित्य दुबे जी अर्थशास्त्री जुड़ रहे हैं हमारे साथ और पाराशर जी भी हमारे साथ भोपाल स्टूडियो से जुड़ रहे हैं जो इस वित्तीय मामलों में खासतौर पर अपनी अच्छी नज़र भी रखते हैं, पकड़ रखते हैं। आप चारों पैनलिस्ट का बहुत शुक्रिया इस चर्चा में शामिल होने के लिए। सबसे पहले पाराशर जी, आपसे ही हम चर्चा की शुरुआत करना चाहेंगे। एक आम आदमी की भाषा में अगर हम बात करें तो एक तरफ तो हम देख रहे हैं देश की सियासत में बयानबाजी का दौर भी तेज हो चला है, प्रधानमंत्री मुफ्त की रेवड़ी के खिलाफ बात कर रहे हैं, आम जनता तो यही उम्मीद लगाए बैठी है कि चुनावी साल भी है, नौ राज्यों में चुनाव भी होना है, मिडिल क्लास को राहत तो जरूर मिलेगी। क्या खास उम्मीद आप रख रहे हैं इस बजट से?
ये बात सही कह रहे हैं आप कि 2024 का ये जो बजट है, चूँकि सरकार 2024 में सरकार को चुनाव में जाना है तो ये एक उस लिहाज से फुल बजट अगर देखा जाए तो ये उनका आखिरी है। आ, उस आ, और अब तो वो जो है लेखानुदान ही पेश करेंगे अगले आ, साल में। तो ये लोग उम्मीद करते हैं कि ये क्या पॉपुलिस्ट किस्म का बजट होगा या सरकार अपने फिस्कल प्रूडेंस जिसको कहते हैं वित्तीय अनुशासन पर ज़्यादा जोर देगी, क्योंकि उसको फिस्कल डेफिसिट कम रखना है। तो जो राजकोषीय सीमा है उसकी एक लिमिटेशन है, जो गैप है उसको कम रखने के लिए भी उसको प्रयास करना है और दूसरी तरफ लोगों को भी एड्रेस करना है। लोगों को चूँकि उसको चुनाव में भी जाना है, लेकिन ये बात है कि वो पोल्स की तरह शायद वो दिखाई नहीं देंगे चुनाव की तरह, वो इसका हल इस तरह से ढूंढेंगे कि जो ग्रोथ है उसको बढ़ाए रखना चाहेंगे और उसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर और रूरल इकोनॉमी में काफ़ी खर्च करते हुए दिखाई देंगे। और मध्य वर्ग में हालाँकि ये सवाल खड़ा हुआ है कि क्या वो इनकम टैक्स में जो टैक्स के जो रिफॉर्म्स हैं ओवरऑल वो करना चाहेंगे या मध्य वर्ग को कुछ राहत देंगे। अब एक ये अनुमान तो लगाया जा सकता है कि मध्य वर्ग को वो कहीं ना कहीं आ, क्योंकि निर्मला सीतारमन ने एक बयान भी हाल ही में दिया था कि मध्य वर्ग पर जो दबाव है उसकी जानकारी उनको है, तो आ, उससे भी बहुत सारे लोग ये निष्कर्ष निकाल रहे हैं कि शायद वो आ, कुछ रियायतें मध्य वर्गों को देती हुई दिखाई देंगी। लेकिन मुझे जो सबसे अहम इसमें पूरे बजट में लगता है कि जिस पर सरकार सबसे ज़्यादा जोर देगी वो दो चीज़ें हैं कि वो एक तरफ कंजम्पशन खपत बढ़ाती हुई दिखेगी, मांग पैदा करना चाहेगी इकोनॉमी में, क्योंकि ये जो हालात हैं अभी इस तरह के हैं कि ग्लोबल इकोनॉमी रिसेशन में है, एक तरह से काफ़ी धीमी है और कहीं पर आप एक्सपोर्ट अगर करने जाएंगे तो बहुत ज़्यादा मांग आपको दिखाई नहीं दे रही। एक ऐसे माहौल में भारत पर भी उसका असर बड़ा बराबर दिखाई देता है, रिस्क बना हुआ है, लेकिन हम अभी भी दूसरी अर्थव्यवस्थाओं के मुकाबले काफ़ी बेहतर स्थिति में हैं और उस लिहाज से देखें तो सरकार निश्चित रूप से दो चीज़ों पर ध्यान देगी, एक खपत मांग बढ़ाएगी, रूरल इकोनॉमी में पैसा डालेगी, दूसरा वो, मुझे लगता है कि इन्वेस्टमेंट पर वो काफ़ी ध्यान देने वाले हैं अभी। अच्छा, दोनों जगहों पर ही ये इन्वेस्टमेंट करना होगा। केवल सरकारी, सरकार को ही नहीं करना होगा, निवेश जो करना है वो निजी क्षेत्र को भी निवेश करना होगा। लेकिन निजी क्षेत्र आमतौर पर ये देखता है, सरकार जब खर्च करती हुई दिखाई देती है तो निजी क्षेत्र उसमें आता है। तो इंफ्रास्ट्रक्चर दीपक बहुत अहम चीज़ है जिस पर सरकार सबसे ज़्यादा खर्च करती दिखाई देगी, सोशल सेक्टर को एड्रेस करेगी, रूरल इकोनॉमी को एड्रेस करेगी।
जी बिल्कुल ठीक कहा आपने पाराशर जी, और इसी सिरे को मैं आगे बढ़ाऊंगा चर्चा के। हमारे साथ आदित्य दुबे जी भी हैं, अर्थशास्त्री। आदित्य जी, क्या मानते हैं आप, क्योंकि एक्सपर्ट्स तो, सियासी एक्सपर्ट्स तो ये भी कह रहे हैं कि भले ही मंदी हो, भले ही महंगाई हो, लेकिन विकास की एक ऊंची छलांग भारत देश लगाएगा। बेशक पांचवी हम सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है देश विश्व में, लेकिन जिस तेजी से महंगाई भी बढ़ी है, मंदी का दौर भी हुआ है, चैलेंज तो है सरकार के सामने, लेकिन चुनावी साल भी है। कैसे देख रहे हैं आप बजट को?
हाँ सर नमस्कार। आ, जैसे कि सर आज हम लोगों का union budget पेश होने वाला है तो सरकार के साथ आप देखेंगे तो पिछले बजट से तुलना की जाए तो पहला जो बजट था इससे पहले फाइनेंशियल ईयर का तो वो लॉन्ग टर्म डेवलपमेंट पर फोकस था। सरकार इंफ्रास्ट्रक्चर पर काफ़ी ज़्यादा जोर दे रही है लेकिन इस बार का जो बजट है वो मोदी सरकार के लिए अगर कहें union budget के लिए तो ये दूसरे कार्यकाल का अंतिम पूर्ण बजट होगा। और बजट के हिसाब से आप देखेंगे तो बहुत सारे चैलेंजेस ग्लोबल स्तर पर और डोमेस्टिक मार्केट को देखते हुए चैलेंजेस रहेंगे सर। ग्लोबल स्लो डाउन एक बड़ी समस्या है चाहे अमेरिका की बात करें चाहे यूरोप की बात करें, वैश्विक अर्थव्यवस्थाओं में चुनौतियां, मंदी और स्लो डाउन के जो हालात हैं और जिसके कारण केंद्रीय बैंकों का जो ब्याज दरें जो लगातार बढ़ना एक बड़ी समस्या है। और ऐसे में भारत भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए भी एक चैलेंज होगा कि वैश्विक अर्थव्यवस्था में हम कैसे अपनी अर्थव्यवस्था को आगे बढ़ाएं और विकास के नए रास्ते पर और साथ साथ जो हमारी आंतरिक आर्थिक चुनौतियां हैं उसको भी कैसे सरकार देखती है, ये आने वाले इस बजट में बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। और अभी के बजट का बात करें तो यहाँ पर दो चीज़ें रहेंगी। एक तो सरकार लॉन्ग टर्म जो डेवलपमेंट है उस पर फोकस करती ही है, साथ साथ ये शॉर्ट टर्म जो डेवलपमेंट के काम होंगे उस पर भी जोर दिया जाना चाहिए इस बार। और चाहे वो एग्रीकल्चर की बात करें, चाहे आप इंडस्ट्री की बात करें और या फिर आप सर्विस सेक्टर की बात करें, चैलेंजेस हमारे यहाँ भी है और ये सरकार के लिए बड़ा ही आ, आ, कहना चाहिए कि एक चुनौती होगी, आर्थिक चुनौती होगी, जहाँ पर बढ़ती महंगाई एक बड़ी चुनौती हो गई हमारे लिए, चाहे ग्लोबल स्लो डाउन की बात करें या फिर बेरोजगारी के स्तर पर देखें या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की बात करें, ये सारी चुनौतियाँ जो है सरकार के लिए एक बड़ी आ, साबित हो सकती हैं।
जी
अब आने वाला ये बजट ये निर्धारित करेगा कि आगे भारतीय अर्थव्यवस्था की दिशा और दशा क्या होगी, ये हमारे लिए महत्वपूर्ण होगा अभी।
बिल्कुल ठीक कहा आपने। और चलिए मैं चौहान साहब से अब टिप्पणी ले लेता हूं, बीजेपी के नेता हैं, छत्तीसगढ़ से हमारे साथ बने हुए हैं। चौहान साहब, क्या मानकर चलें, क्या राहत मिलेगी आम जनता को, क्योंकि ये बजट काफी खास है, पांचवा बजट है निर्मला सीतारमण का, लेकिन विपक्ष में बैठी कांग्रेस आरोप लगा रही है कि महंगाई पर कंट्रोल नहीं है, बेरोजगारी दर लगातार बढ़ रही है, कृषि के क्षेत्र में कुछ काम नहीं हुआ, अनेकों सवाल हैं विपक्ष के, क्या कहेंगे?
जी जी जी, कांग्रेस का काम है ये और विपक्ष का काम है, ऐसा उनका धर्म है, लेकिन हमें फैक्ट भी देखना चाहिए कि फैक्ट क्या है। तो जब 2014 में इंडिया का रैंकिंग पूरा फाइनेंशियल वर्ल्ड में दसवां था, आज की डेट में हम पाँचवें स्थान पे हैं। हमें गर्व होना चाहिए कि हम यूके को क्रॉस कर चुके हैं, हम उस, उसके ऊपर हैं। और आईएमएफ की रिपोर्ट के हिसाब से अब जो आने वाला है वो 6.8 के हिसाब से ग्रोथ करेगा इंडिया। यहाँ पर अमेरिका 1.4 के हिसाब से कर रहा है और 0.06 के हिसाब से यूके कर रहा है और 5.1 के हिसाब से चाइना कर रहा है। उन सबसे ज़्यादा ग्रोथ हम हम कर रहे हैं। और पिछले साल भी हम वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा इकोनॉमिक ग्रोथ करने वाली कंट्री हैं आफ्टर कोरोना काल जो हमने किया है। और इन सब चीज़ों का एक महत्वपूर्ण कारण है कि हम सबसे ज़्यादा जो ध्यान दे रहे हैं वो हम इंडिपेंडेंट होने के लिए ध्यान दे रहे हैं, हम आत्मनिर्भर होने की कोशिश कर रहे हैं, हम आत्मनिर्भर होने की तरफ़ जो ध्यान ध्यान दे रहे हैं और कदम बढ़ा रहे हैं, ये इसी का परिणाम है कि आप जब तक आत्मनिर्भर नहीं होंगे तब तक आपकी फॉरेन पॉलिसी ठीक नहीं हो सकती।
हम्म।
आपके ऊपर आपको डिपेंड होना पड़ेगा दूसरों के ऊपर, आपकी अपनी खुद की ग्रोथ अच्छी नहीं हो सकती, इनकम पर कैपिटा अच्छा नहीं हो सकता, और सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि यहाँ की इनकम ग्रोथ हो नहीं सकती जब तक आप खुद इंडिपेंडेंट नहीं होंगे इकोनॉमिक इकोनॉमिक के पॉइंट ऑफ़। इसीलिए हम शुगर के हिसाब से शुगर उत्पादन में हम सेकंड रैंक में आ चुके हैं पूरे वर्ल्ड में, और आत्मनिर्भर, लगभग आत्मनिर्भर हो चुके हैं। रक्षा रक्षा के जो हमारे को इक्विपमेंट्स लगते हैं वो तो ठीक है, नए नए लगते हैं इक्विपमेंट।
जी।
आज हम एक्सपोर्ट भी करने लग गए हैं जो हम सोच भी नहीं सकते थे आज से 10-15 साल पहले। तो ये इसका परिणाम है। और
चलिए ठीक, मैं मैं अब गंग, गंगवानी साहब से इस पर टिप्पणी ले लेता हूं।
मैं ये नहीं बोलता हूं कि
अजय गंगवानी जी भी हमारे साथ बने हुए हैं। कई उपलब्धियाँ चौहान साहब गिना रहे हैं गंगवानी जी, क्या कहेंगे आप? यानी शॉर्ट एंड स्वीट में मैं जितना समझ पा रहा हूं कि कोरोना से हम लगभग उभर पाए हैं, मंदी हो बेरोजगारी हो, लेकिन विकास की लंबी छलांग लगाएगी सरकार।
दीपक जी, मेरा निवेदन है, थोड़ा समय देंगे, बहुत संवेदनशील विषय पे आपने डिबेट रखी है।
नहीं, मैं मैं बराबरी से सबको समय दे रहा हूं जी, आप बोलिए जी।
देखिए सब बिल्कुल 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 जी दीपक जी देखिए, इस अभी 2024 में लोकसभा चुनाव है, इस वर्ष में 9 राज्यों में चुनाव होने वाले हैं। कहीं ना कहीं केंद्र की मोदी सरकार, वित्त मंत्रालय ये प्रयास करेगा कि इसमें लोक लुभावन घोषणाएं हो, योजनाएं हो, वादे हो, परंतु हमने पहले भी देखा है कि ये सिर्फ ये लोक लुभावन वादे होते हैं, आंकड़ों की बाजीगरी होती है, एक आम आदमी की जेब में एक रुपया नहीं जाता, उसको बचत का कोई प्रयास नहीं किया जाता, ये सिर्फ और सिर्फ जो है वादे और जुमले बात करते हैं। देखिए कुछ चीजें स्पष्ट कर दूं, ये 2 करोड़ रोजगार का वादा करके आए, 16 करोड़ रोजगार मिलने थे 8 साल में, कहीं ना कहीं सीएमआई के आंकड़ों के अनुसार 27 करोड़ लोग बेरोजगार हो जाते हैं। 100 दिन में महँगाई कम करने का दावा किया, लेकिन अब क्या हो रहा है आप देखिए, कहीं ना कहीं रिटेल महँगाई दर है वो वर्तमान में 6% है। पिछले 33 माह में आरबीआई की जो लोअर लिमिट है 4%, उससे ज्यादा है। इसकी जो अपर लिमिट है 6%, उससे 11 महीने से ज्यादा है। आज जो पेट्रोल था इकहत्तर रुपए, वो आज 100 के पार हो गया है। छप्पन रुपए मिलने वाला डीजल आज 90 के पार है। 400 रुपए मिलने वाला यूपीए सरकार में सिलेंडर आज 1100 के पार है। आपका प्रतिनिधि जितनी भी जनता से बात कर रहा था, हर आदमी ने एक ही बात की, आप पेट्रोल डीजल का रेट कम करिए। सबसे प्रमुख बात यह होती है कि मैं आपको आंकड़े दे दूं, मार्च 2022 में क्रूड ऑयल की कीमत थी 140 डॉलर प्रति बैरल।
हम्म।
वर्तमान में दो दिन पहले का जो आंकड़ा आया है 80 डॉलर प्रति बैरल, तिरालीस प्रतिशत जो है क्रूड ऑयल की कीमत में कमी होती है। क्या केंद्र की मोदी सरकार आम आदमी को पेट्रोल डीजल पे एक रुपए भी छूट देती है? कहीं ना कहीं मुनाफाखोरी की नीति स्पष्ट है। ये आज देश के आम नागरिक की जेब से 23 लाख करोड़ रुपए जेब से निकाल देते हैं, उनको एक रुपए का फायदा नहीं देना चाहते। कहीं ना कहीं देखिए, आज जो देश का बजट है वो देश की दशा और दिशा तय करता है।
हम्म।
आज ये सिर्फ आय और व्यय का ब्यौरा नहीं है, एक पॉलिसी डॉक्यूमेंट है जो वर्तमान सरकार का, देश की आम जनता का, देश के सरकार के भविष्य का क्या ब्लूप्रिंट है, क्या कार्य योजना है, क्या रोड मैप है, इसका स्पष्ट आईना है। परंतु मैं स्पष्ट कर दूं, आज देश का सरकारी खजाना खाली है, आरबीआई का रिजर्व फंड तक खत्म कर दिया गया है। सबसे प्रमुख आंकड़े दे दूं, 2014 में देश पर ऋण था 55 लाख करोड़। वर्तमान आईएमएफ के जो आंकड़े आए हैं, सरकार ने खुद जो आंकड़े दिए हैं, 155 लाख करोड़ का ऋण है। आठ सालों में देश में ऋण जो है वो तीन गुना हो जाता है और लगातार बेरोजगारी बढ़ रही है, महँगाई बढ़ रही है, आर्थिक असमानता बढ़ रही है, रुपए जो 80 रुपए के पार हो जा रहा है।
ठीक।
ये सब जो चैलेंज है ये केंद्र की मोदी सरकार के लिए सबसे बड़ा विकराल प्रश्न है। और देखिए, जो चाहे पिछले वर्ष की बजट की बात करूँ या पूर्व के आठ बजट, आज देश के आम नागरिक को कुछ नहीं मिला, सिर्फ जुमले, आंकड़ों की बाजीगरी, कोरे वादे, कुछ उनको मिल नहीं पाया।
ठीक।
और मैं अगर छत्तीसगढ़ की बात कर लूं दीपक जी, पिछले साल जो है जो बजट आया था छत्तीसगढ़ की जनता के लिए न कोई जन कल्याणकारी योजना, न कोई घोषणा, और तो छोड़िए सिंचाई परियोजना, केंद्र की सिंचाई परियोजना में भी छत्तीसगढ़ के साथ दोहरा व्यवहार किया गया।
हम्म।
छत्तीसगढ़ की लगभग 80% जनसंख्या कृषि पर आधारित है, सिंचाई परियोजना में शामिल नहीं किया जाता।
चलिए, आपने लंबी फहरिस्त सवालों की और आरोपों की लगाई है, इस पे मैं जल्दी से क्विक रिएक्शन ले लेता हूँ चौहान साहब का जल्दी से, क्योंकि मेरे को बहुत सी और भी चीजें बतानी है दर्शकों को।
तो ये जो कहीं ना कहीं दोहरा चरित्र है।
चौहान साहब, संक्षेप में चाहूँगा जल्दी से जवाब दे दें। आरोप लग रहे हैं आपके ऊपर, गंगवानी साहब कह रहे हैं खजाना खाली पड़ा है, कर्जों से भरी पड़ी है सरकार, क्रूड ऑयल के तेल के दाम कम होते हैं रेट, लेकिन वही सेंचुरी पार कर जाते हैं, बेरोजगारी दर कम नहीं हो रही है, क्या कहेंगे?
दीपक दीपक जी दीपक जी, इसी इसी जुमलेबाजी का नतीजा है कि हमारा जो इकोनॉमिक ग्रोथ में हम फ़र्स्ट नंबर हैं पूरे वर्ल्ड में और रैंकिंग में पूरे वर्ल्ड वर्ल्ड रैंकिंग में पाँचवें रैंक में, सुनिए।
अरे ये गलत बात ना करें दीपक जी, मेरा निवेदन है, आज लोकप्रिय चैनल पे आके इस प्रकार के गलत आंकड़ों की बात ना करें।
और दूसरी बात ये है, और ये ये जो ये जो ये जो आज नेशनल हाईवे चल लग रहा है, एक तो एक तो
देश का ऋण 155 लाख करोड़ में पहुँच जाता है, संतानवे परसेंट लोगों की आय कम हो जाती है, बेरोजगारी का 45
मैं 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 ले रहा हूँ
दीपक जी, ये तो दीपक जी
साल का रिकॉर्ड टूटता है, आज
जवाब गंगवानी साहब गंगवानी
दीपक जी, ये गलत बात।
रिटेल महँगाई सूचकांक तीन साल से आगे है,
साहब ले रहा हूँ जवाब।
अब मैंने मैंने इनके बीच में बोला क्या?
गंगवानी साहब, मैं आपके सवालों का जवाब ले रहा हूँ। जी चौहान जी
गलत बात है। जो नेशनल हाईवे बन रहा है <laughs> वो वो कौन बना रहा है? केंद्र सरकार बना रही है। आज जो मोर मोर आवास मोर मकान के जो बात है वो उसका पैसा कौन दे रहा है? तो तो केंद्र सरकार दे रही है। आज जल जीवन मिशन का कौन पैसा दे रहा है? तो केंद्र सरकार दे रही है। तो आप क्या कर रहे हैं? और आप बोलते हैं कि कुछ दे नहीं रहे। नक्सलवाद जो खत्म हुआ है दो दो लाख रुपए दे रहा है तो वो क्यों वो वो कौन दे रहा है? तो केंद्र सरकार दे रही है। आज कोरोना के बाद जो 80 करोड़ लोगों को जो मुफ़्त राशन दिया गया है, आपसे एक महीना तो एक महीना तो एक महीना तो आप वैक्सीन लगवा नहीं पाए और आपने वर्ग वर्ग विशेष को अलग अलग करके वैक्सीन लगाने की बात की है तो वो कौन कर रहा था?
गुना हो जाता है। आखिर कौन जिम्मेदार है? किसका वित्तीय प्रबंधन है? अरे सुप्रीम कोर्ट की फटकार के बाद तो वैक्सीन फ्री करते हैं, उसमें भी मुनाफाखोरी करने का प्रयास करते हैं।
तो केंद्र सरकार कर रही थी।
केंद्र की मोदी सरकार सिर्फ और सिर्फ पूंजी मित्र थी मित्रों को फायदा के लिए
पॉइंट मुना मुनाफाखोरी आपकी देखी हुई है हमने, जो आपने कोविड
सुन
प्रयास करती
सेंटर
लीजिए, सुन लीजिए गंगवानी जी, सुन लीजिए,
है। देश की आम जनता का हित कभी उनकी प्राथमिकताओं में न था, न है और न रहेगा।
लगाने के नाम से, कोविड सेंटर लगाने के नाम से ऐसा किया है। आपने इतना भ्रष्टाचार किया है, आरटीआई के हिसाब से हमने पूरा भ्रष्टाचार का आपका खुलासा किया, उसमें आपकी थुथु हुई है, उसमें आपका उसमें आपका लगा है, उसमें आपका लगा है।
अरे देश में ऋण तो बात कीजिए चौहान जी, आप पचपन लाख करोड़ का ऋण जो है 155 लाख करोड़ पे पहुँचा देते हैं।
दूसरी बात यह है कि गंगवानी जी, एक चिल्लाने से बीच में कुछ नहीं होगा, आप चुपचाप सुनिए।
पेट्रोल और डीजल की क्रूड ऑयल की कीमत में तिरालीस परसेंट की कमी के बाद एक रुपए का
सुन लीजिए ना गंगवानी जी, वो जवाब दे रहे हैं जरा।
गंगवानी जी, गंगवानी जी, ये बहुत बेकार आदत है आपकी कि बीच बीच में बोलते रहते हो आप।
फायदा नहीं दे रहे आप। आप गलत बयानबाजी ना करें चौहान जी, मेरा निवेदन है चैनल पे बैठ के जिस प्रश्न का पूछा जा रहा है दीपक जी आपका दायित्व है।
आप नहीं गलत बात, अरे तो आप आ, अरे कौन सी गलत बयानबाजी है? अरे आप बीच बीच में बोलते रहते हो, बहुत ज़्यादा बेकार आदत।
नहीं नहीं चौहान जी, थोड़ा थोड़ा सा इस पर क्लियर कर दीजिए अपना स्टैंड, पार्टी की तरफ से स्टैंड क्लियर कर दीजिए, जो बेरोजगारी को लेकर, कृषि के क्षेत्र में किसानों की आय को लेकर, पेट्रोल को लेकर जो सवाल पूछ रहे हैं, इस पर क्या कहेंगे?
मैं बता देता हूँ, मैं बता देता हूँ। Point six, point six, point minus six point six percent हम लोग कोरोना काल में पीछे थे, लेकिन पिछले साल सात प्रतिशत हम लोग इकोनॉमिक ग्रोथ में ज़्यादा हुए।
जी
और दूसरी बात यह है कि रोज़गार क्या होता है, पहले समझना ज़रूरी है कि रोज़गार और रोज़गार जिसमें हमने दस दस हज़ार रुपए दिया, ठेली खोमचे वालों को दिया और दूसरों को इन्वेस्टमेंट करने के लिए छोटे स्टार्टअप के लिए दिया, वो क्या था? वो स्टार्टअप और ये जो टेलीकॉम चैनल रोज़गार बढ़ाना है।
ठीक।
तो रोज़गार जो होता है, वो होता है कि किसी चीज़ को इन्वेस्ट करके, अपनी मेहनत को इन्वेस्ट करके उसमें से पैसे कमाना। तो उसमें लगभग
चलिए, यानी एक नए वर्ग में इन्वेस्ट करके आपने एक सहूलियत, एक सुविधा लोगों को देने की कोशिश की। मैं लौटूँगा इस, मैं लौटूँगा इस चर्चा पर।
जी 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 जी।
चौहान जी और गंगवानी जी, मैं लौटूँगा। जल्दी से क्विक रिएक्शन में अपने सहयोगी प्रशांत का ले लेता हूँ। जगदलपुर से हमारे साथ प्रशांत जुड़ रहे हैं। प्रशांत, बजट कुछ ही देर में आने वाला है, आम लोगों की काफी उम्मीदें हैं। कहां पर मौजूद हैं आप इस वक्त और क्या उम्मीदें लगाए बैठी है आम जनता?
जी बिल्कुल दीपक, कुछ ही देर में बजट का पिटारा खुलने वाला है और बस्तर वासियों को खासा उम्मीद है क्योंकि छत्तीसगढ़ की सबसे महँगा शहर में से बस्तर को गिना जाता है और बस्तर इसलिए महँगा है क्योंकि यहाँ पर मात्र सड़क मार्ग है और सड़क मार्ग होने की वजह से यहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन में बहुत ज़्यादा पैसा लग जाता है, ट्रेन सुविधा नहीं है। यहाँ कुछ लोग मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि इस बजट से क्या कुछ उम्मीद है, किस तरीके से आप सोचते हैं कि ये बजट होना चाहिए बस्तर के लिए।
देखिए, बस्तर के लिए सबसे बड़ी मांग रेल सुविधा की है और वर्षे वर्षों से बस्तरवासी रेल सुविधा की मांग कर रहे हैं, लेकिन आप देखेंगे कि यहाँ पे 75 साल आज़ादी के हो गए, लेकिन अब भी बस्तर को रेल सुविधा उपलब्ध नहीं हो पाई है। हमारा संपर्क रायपुर से अब तक नहीं हो पाया है। हालाँकि एक रेल शुरू किया गया था जगदलपुर से दुर्ग के लिए, लेकिन उसका समय उचित नहीं था, जिसके कारण से वो सही ढंग से संचालित नहीं हो पाई। अगर उसका समय बदल के संचालित किया जाता इंटरसिटी एक्सप्रेस, निश्चित ही उसे भी लाभ मिलता। और रह गया सवाल अगर बस्तर वासियों को तो ये लग।
और चलिए देखिए, मैं रोकना चाहूंगा प्रशांत, ये तस्वीरें आपको दिखा दें। देश के संसद भवन से सीधी तस्वीरें मिल रही हैं। निर्मला सीतारमण नजर आ रही हैं। अपना पांचवा बजट पेश करने के लिए लोकसभा में पहुंचेंगी। 11 बजे बजट पेश होगा, लेकिन उसके पहले देखिए कुछ तस्वीरें मिल रही हैं। निर्मला सीतारमण नजर आ रही हैं। हालाँकि ट्रेंड बदला है, हर बार कुछ नया प्रयोग करती है निर्मला सीतारमण, नए प्रयोग के साथ आती है बजट पेश करने से पहले। इस बार क्या खास होगा ये जरूर देखने को मिलेगा, लेकिन निर्मला सीतारमण प्रेस के सामने, मीडिया के कैमरों के सामने देखिए नजर आ रही है और तमाम जो सवाल हैं कुछ ही देर में क्लियर होंगे जब बजट लोकसभा में पेश होगा। निर्मला सीतारमण, क्योंकि देखिए चाहे अपनी साड़ी को लेकर ट्रेंड में रहने की बात हो, ब्रीफकेस को लेकर हम देखते हैं सरकार ने यानी निर्मला सीतारमण ने काफी प्रयोग किए हैं। और इस बार क्या खास होगा, क्या नया होगा, ज्यादा देर रुकी नहीं है, लेकिन मीडिया के कैमरों के सामने आई निर्मला सीतारमण और उन्होंने अब वापस अंदर का रुख किया है। और ये तस्वीर जब देश की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से मिलने के लिए पहुँची थी, अप्रूवल लेने के लिए पहुँची थी, फर्स्ट कॉपी।
तो मोदी का बजट सुबह 11 बजे निर्मला रमन पेश करेंगी। नौ राज्यों में चुनाव भी है। बजट में क्या खास होगा, किसके खाते में क्या डालेंगे प्रधानमंत्री मोदी, मिडिल क्लास, किसान, कारोबारी, किसके लिए क्या खुशखबरी होगी, देश भर की निगाहें इस पर बनी हुई है। मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल का आखिरी पूर्ण बजट कुछ ही देर में निर्मला सीतारमण पेश करेंगी। चलिए फिलहाल इस पूरी खबर पर नजरें बनी हुई है हमारी। मेहमानों का हम शुक्रिया करेंगे। एक छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं, तुरंत लौटते हैं।